नमस्कार दोस्तों, Kuldeep yadav क्यों आस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले दो ODI मुकाबले के लिए नहीं चुना गया? Rohit Sharma ने बताई बड़ी वजह। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी और क्यों इतने अच्छे परफॉर्मेंस के बाद Kuldeep yadav को ODI series से बाहर कर दिया गया है, बताएंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि भारतीय टीम वर्ल्ड कप 2023 जीते तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एशिया कप जीतने के बाद टीम इंडिया की अगली टक्कर आस्ट्रेलिया से है। दोनों देशों के बीच 22 सितंबर से तीन वनडे मैचों की सीरीज खेली जानी है। इसके लिए एक दिन पहले ही भारतीय टीम का ऐलान हुआ है। जैसा कि पहले से ही इस बात का अंदेशा था कि Rohit Sharma, viratkohli, hardikpandya जैसे दिग्गजों को आराम दिया जाएगा, वैसा ही हुआ। रोहित, विराट, हार्दिक के अलावा Kuldeep yadav को भी पहले दो वनडे मैचों के लिए आराम दिया गया है। कुलदीप को क्यों रेस्ट दिया गया है? भारतीय कप्तान Rohit Sharma ने इस फैसले के पीछे एक बड़ी वजह बताई है। कप्तान Rohit Sharma ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, Kuldeep yadav एक रिदम वाले गेंदबाज है, यह हम सभी जानते हैं, लेकिन हमने कई चीजों के बारे में सोचा और यह फैसला लिया है कि उनकी गेंदबाजी अच्छी चल रही है। जैसा कि अजीत अगरकर ने कहा कि हमें खिलाड़ियों को मौका देना होगा, खास तौर पर उन खिलाड़ियों को जो एशिया कप में मैच एक मैच खेले हैं और विश्व कप टीम के हिस्सा रहने वाले हैं। उन्होंने आगे कहा, हम पिछले डेढ़ साल से कुलदीप पर नजर रख रहे हैं, इसीलिए हम उन्हें ज्यादा एक्सपोज नहीं करना चाहते। वह आखिरी मैच के लिए वापस आ रहे हैं, इसके कई कारण है। ये हमारे लिए अच्छा फैसला है। उन्हें दो मैच के लिए बाहर बैठना है और तीसरा मैच खेलना है। हमारे पास विश्व कप के शुरू होने से पहले दो प्रैक्टिस मैच भी है, इसीलिए वो आसानी से फिर से लय हासिल कर लेंगे। Kuldeep yadav ने एशिया कप के पांच मैचों में ग्यारह की औसत से तीन पॉइंट छह की इकोनॉमी रेट से कुल नौ विकेट चटकाए थे। ये सभी नौ विकेट उन्होंने दो मैच में लिए थे। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ मैच में पांच विकेट लिए थे। भारत ने सुपर फोर राउंड का ये मैच दो सौ अट्ठाईस रनों के बड़े अंतर से जीता था। इसके अलावा बाद में उन्होंने श्रीलंका के खिलाफ दो सौ तेरह रन का बचाव करते हुए चार विकेट चटकाए थे। इसी की वजह से श्रीलंका के खिलाफ भारतीय टीम ने उस मुकाबले को जीता था।